जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel excellence by APS YouTube channel पर। मैं एपीएस आपका स्वागत करता हूं। आंखों में अरमान लिया, आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, अब जीत क्या और हार क्या, जो ठान लिया सो ठान लिया। अगर हमने ठान लिया है एक्सीलेंस और Model School Entrance Exam में सिलेक्शन का, तो हम सिलेक्शन लेकर ही मानेंगे। तो आइए, आज हमारा hindi का जो PART-3 है, कौन सा है PART-3? इससे पहले पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड जो हमने वीडियोस बना रखी उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। इससे पहले हम कारक तक कर चुके थे, आज हम सर्वनाम को डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पर, तो ध्यान से देखते जाइए और भी टॉपिक इसी के साथ डिस्कस किए जाएंगे। तो सर्वनाम संज्ञा शब्दों के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं, यानी वो शब्द जो संज्ञा के स्थान पर यूज़ किए जाते हैं, प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। कैसे? राम एक अच्छा लड़का है, वह रोज खेलता है। पहले हमने राम का यूज़ किया, फिर उसके प्लेस पे हमने वह लगा दिया। वह जो शब्द है वो क्या होता है? सर्वनाम। सामान्यतः पूछे जाते हैं सर्वनाम के कितने प्रकार होते हैं, तो छह प्रकार होते हैं। कितने? छह। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम या संकेतवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम। यहाँ से सिर्फ यही क्वेश्चन आता है, सर्वनाम किसे कहते हैं, इसके प्रकार कितने होते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा विशेषण। क्या है? विशेषण। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। सर्वनाम और जो आपका विशेषण है, इसमें से एक नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है। संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता, गुण, दोष, संख्या या परिणाम प्रकट करने वाले शब्द ही क्या कहलाते हैं? विशेषण। जो विशेषण शब्द होते हैं वो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। जैसे राम अच्छा लड़का है, राम लड़का है, ये तो मतलब बात हुई कि राम लड़का है, राम अच्छा लड़का है, ये उसकी विशेषता हुई किसकी? राम की। तो इसी तरह से हम समझ सकते हैं, जिस सर्वनाम अथवा संज्ञा की विशेषता बताई जाए उसे ही हम विशेष्य कहते हैं। यानी कि जैसे हम राम की विशेषता बता रहे थे तो राम क्या है उसमें? विशेष है। एक बार पूछा गया था विशेष किसे कहते हैं, तो जिस सब सर्वनाम या संज्ञा शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे ही हम विशेष्य कहते हैं। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर विशेषण शब्दों का प्रयोग विशेष के पूर्व और उसके बाद दोनों प्रकार से ही हो सकता है। यहाँ पे हमने सीखा सर्वनाम किसे कहते हैं, संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं, पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम जिसे हम संकेतवाचक सर्वनाम भी कह सकते हैं, निजवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम और प्रश्नवाचक सर्वनाम। फिर हमने सीखा विशेषण किसे कहते हैं, संज्ञा एवं सर्वनाम की सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। और इसमें विशेष यानी जिस शब्द जिस की विशेषता बताई जाती है उसे हम विशेष्य कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, फिर हमने यहाँ पर इसके टाइप को पढ़ते हैं कि सर्वनाम जो विशेषण होता है उसके कितने प्रकार होते हैं। काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है, विशेषण के चार प्रकार होते हैं, गुणवाचक विशेषण, संज्ञावाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण और सार्वजनिक विशेषण। यानी कि जब गुण की विशेषता बताए तो गुणवाचक, संज्ञा की बताए तो संज्ञावाचक, और परिमाण की बताए तो परिणामवाचक, और सार्वजनिक बताए तो सार्वजनिक विशेषण। कुछ शब्द तो मूल रूप से ही विशेषण होते हैं, परंतु कुछ की रचना के अनुसार हम उन्हें विशेषण शब्द बना सकते हैं, जैसे संज्ञा से, सर्वनाम से और फिर क्रिया से। तो आइए इनको पढ़ लेते हैं, इनको बस मेमोराइज करना है अच्छे से। आपके जो विशेषण होते हैं चार प्रकार के, संज्ञावाचक, परिणामवाचक, क्रियावाचक और आपका ये कौन सा था, गुणवाचक। ठीक है, अब यहाँ पे इनके हम निर्मित होने वाले शब्द सीखते हैं यहाँ पर, जैसे परिवार से पारिवारिक, अर्थ से आर्थिक, शब्द से शाब्दिक, समाज से सामाजिक, वर्ष से वार्षिक, मास से मासिक, पक्ष से पक्षी पक्षिक, संकेत से सांकेतिक, संस्कृति से सांस्कृतिक, सत्य से सात्विक, साहित्य से साहित्यिक, संप्रदाय से सांप्रदायिक, नास्तिक से नास्तिक, नीति से नैतिक, निमित्त से निमित्तिक, निसर्ग से निसर्गिक, धर्म से धार्मिक, आत्मा से आत्मीय, जाति से जातीय, दानव से दानवीय, भारत से भारतीय। फिर यहाँ भी देख लेते हैं, दुख से दुखमय, सुख से सुखमय, रोग से रोगी, मौन से मौनी, संयम से संयमी, बुद्धि से बुद्धिमान, श्री से श्रीमती या श्रीमान, फिर श्री से श्रीमती या श्रीमान, गुण से गुणवती या गुणवान, रूप से रूपवान, पुत्र से पुत्रवती और रूप से रूपवती, क्रम से क्रमिक, दिन से दैनिक, इतिहास से ऐतिहासिक, विशेष से वैश्विक, देव से दैविक, बुद्धि से बौद्धिक, मूल से मौलिक, भूगोल से भौगोलिक, श्रम से श्रमिक। आपसे एक क्वेश्चन है, संविधान में जो हमारा संविधान है, संविधान में कितनी भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? कितनी संविधान में कितनी भाषाओं को भाषाओं को मान्यता प्राप्त है? मान्यता मान्यता प्राप्त है। ठीक है, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर बताइए। आगे बढ़ते हैं।
फिर यहाँ से है आत्मा से आत्मीय, जाति से जातीय, दानव से दानवीय, भारत से भारतीय, स्थान से स्थानीय, शास्त्र से शास्त्रीय, कुल से कुलीन, ग्राम से ग्रामीण, विश्वजन से विश्वजनीन, रुचि से रुचिर, जटा से जटिल, आदि से आदिम, रक्त से रक्तमय, स्वर्ण से स्वर्णिम, ईशा से ईशालु, कृपा से कृपालु, श्रद्धा से श्रद्धालु, बुद्धि से बौद्धिक, मूल से मौलिक, भूगोल से भूगोलिक, श्रम से श्रमिक, कुरु से कौरव, भूमि से भौम, मथुरा से मथुर, विष्णु से वैष्णव, शिव से शैव, अंक से अंकित, कुसुम से कुसुमती और श्रद्धा से श्रुदित, तरंग से तरंगित, ध्वनि से ध्वनिगत, मुखर से मुखरित, पल्लव से पल्लवित, विरह से विरहित, ये सभी होते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं, इनको बस आपको प्रैक्टिस ही करना है। फिर इसके बाद यहाँ और दे रखे हैं, जैसे यहाँ पे बाच से बाचल, ओजस से ओजस्वी, तपस से तपस्वी, तेजस से तेजस्वी, जल से जलमय, सत्य से सत्यनिष्ठ। फिर सुरभि से सुरवती, समीप से समीपस्थ, शरीर से शरीरस्थ, धर्म से धर्मरत, कर्म से कर्मरत। फिर आते हैं सर्वनाम से निर्मित विशेषण। अभी हम पढ़ रहे थे संज्ञा से, यह से ऐसा, वह से वैसा। फिर यहाँ से सीख रहे हैं क्रिया से बनने वाले विशेषण। भागना से भागने वाले, पत से पतित, पट से पठित, पूज से पूजनीय, पालन से पालने वाला, बंद से बंदनीय, शोष से शोषित। ठीक है, नेक्स्ट। फिर यहाँ पे स्टार्ट हो जाती हैं क्रिया। क्या स्टार्ट हो जाती हैं? क्रिया। इसको भी इसी टॉपिक में डिस्कस कर लेते हैं। आगे नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ेंगे काल को। ठीक है, क्रिया जिस शब्द से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? क्रिया। ये आपने फर्स्ट सेकंड क्लास से ही पढ़ना स्टार्ट कर देते हो। जिस किसी के कार्य के करने अथवा होने का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। जैसे जिसकी हम क्रिया मतलब जिसमें हम क्रिया बनाते हैं, जिसका क्रिया का जो मूल शब्द होता है उसे हम धातु कहते हैं। क्या कहते हैं? धातु। क्रिया के मूल रूप को हम धातु कहते हैं। जैसे पढ़, पढ़ में अगर हम क्या जोड़ दें, ना जोड़ दें, तो ये क्या बन जाएगा? क्रिया, पढ़ ना हो जाएगा। लेकिन जो पढ़ शब्द है वो क्या है? धातु है। काफी बार पूछा जाता है, एक नंबर यहाँ से भी बनता है, इंपॉर्टेंट है। आना, जाना, पूजना, लिखना, बैठना, ये सभी क्या है आपकी क्रियाएं। किसी भी कार्य के करने अथवा होने का बोध होता है उसे हम क्रिया कहते हैं। और जैसे जो क्रिया में मूल धातु रूप होता है उसे हम धातु कहते हैं। और विभिन्न प्रकार क्रिया के एग्जाम्पल आपने यहाँ पे देखे। क्रिया का निर्माण हम तीन प्रकार से करते हैं, संज्ञा से, धातु से और विशेषण से। तो आइए देख लेते हैं किस तरह से करते हैं इनका इस्तेमाल। तो सबसे पहले संज्ञा से बनने वाले शब्द। संज्ञा से कौन-कौन से शब्द होते हैं? आलस्य से अलसाना, फटकार से फटकारना। फिर ऊपर दे रखे हैं।
फिर यहाँ से धातु से बनने वाले शब्द बताए गए हैं। चल से चलना, चढ़ से चढ़ना, फिर विशेषण से गर्म से गरमाना, मोटा से मोटाना, टिमटिम से टिमटिमाना। कभी-कभी सर्वनाम से भी क्रिया बन सकती है, जैसे अपना से अपनाना। क्रिया के मुख्य दो भेद होते हैं, एक सकर्मक क्रिया और एक अकर्मक क्रिया। यहाँ से क्वेश्चन हर बार बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, टॉपिक है ये। सकर्मक क्रिया, जिस क्रिया के व्यापार कार्य का फल कर्ता को छोड़कर कर्म पर पड़े और सकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे श्री कृष्ण ने कंस को मारा, अब मैं कहें श्री कृष्ण ने मारा तो इसमें ये नहीं पता चल रहा है किसको मारा। जब ये किसको क्यों ये चीज़ों के जब जवाब मिल जाए तो वो जो क्रियाएं होती हैं सकर्मक क्रियाएं होती हैं। जब इनके जवाब ना मिले तो उन्हें हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। इसे इंग्लिश में हम ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब के रूप में भी पढ़ते हैं। अब नीचे आपको दे रखी हैं अकर्मक क्रियाएं। जिस क्रिया के व्यापार और फल दोनों कर्ता में ही रहें और अकर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे गीता पढ़ती है, बच्चा खेलता है, गीता क्या पढ़ती है नहीं पता, बच्चा खेलता है, बच्चा क्या खेलता है नहीं पता। जब क्या के क्वेश्चन के आंसर ना मिले तो अकर्मक क्रिया, और जब मिल जाए तो सकर्मक क्रिया। फिर यहाँ पे कुछ जो है ना आपकी क्रियाएं दी गई हैं अकर्मक क्रियाओं के उदाहरण, जैसे अकड़ना, धरना, बरसाना, उगना, जीना, मरना, उछलना, डरना, सोना, कूदना, ठहरना, रोना, जागना, फांदना, हंसना, दौड़ना, बैठना और होना। ये सभी आपकी जो क्रियाएं हैं वो कौन सी क्रियाएं हैं? अकर्मक क्रियाएं हैं। कौन सी क्रियाएं हैं? अकर्मक। आइए दोबारा से मेमोराइज कर लेते हैं हमने यहाँ पर क्या-क्या सीखा। सबसे पहले हमने यहाँ पर सर्वनाम से पढ़ना स्टार्ट किया। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को हम सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं। फिर हमने विशेषण पढ़ा। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता प्रकट करने वाले को हम विशेषण कहते हैं और जिसकी विशेषता बताई जाती है उसे हम विशेष्य कहते हैं। और फिर हमने सीखा है विशेषण के कितने प्रकार होते हैं, तो विशेषण के चार प्रकार होते हैं: गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिणामवाचक विशेषण और सार्वजनिक विशेषण। इनकी रचनाएं तीन प्रकार से संज्ञा, सर्वनाम और क्रिया के माध्यम से की जा सकती हैं। ठीक है, फिर हमने यहाँ से सीखा क्रिया किसे कहते हैं। जिस किसी, जिस शब्द से किसी कार्य के करने अथवा होने का बोध होता है उसे हम क्रिया कहते हैं। और क्रिया का जो मूल रूप होता है उसे हम धातु कहते हैं। जैसे आना, जाना, पूजना, लिखना, बैठना, ये क्या है? सामान्यतः क्रियाएं हैं। और हम ये भी पढ़ते हैं जिन शब्दों के लास्ट में ना होता है वो सामान्यतः क्रियाएं ही होती हैं। क्रिया का निर्माण हम तीन रूप से संज्ञा, धातु और विशेषण से करते हैं। फिर हमने क्रिया के दो टाइप सीखे, वो कौन-कौन से होते हैं? सकर्मक क्रिया और फिर अकर्मक क्रिया। जिस कार्य कर, कोई भी काम है उसको करने से क्या का उत्तर मिल जाए, क्यों का उत्तर मिल जाए तो वो सकर्मक क्रिया, और जब ना मिले तो अकर्मक क्रिया। आप ऐसे ही समझ सकते हो। और फिर कुछ अकर्मक क्रिया के एग्जाम्पल देखे। नेक्स्ट पार्ट में हम काल को डिस्कस करेंगे। किसको डिस्कस करेंगे? काल को।
काल को नेक्स्ट टॉपिक, टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे। अभी तक हमने जो पार्ट फर्स्ट, पार्ट फर्स्ट में हमने भाषा व्याकरण, आ, शब्द को समझाया था, फिर दूसरे में हमने आपको संज्ञा और आपकी जो है ना, अ, भाषा वचन, सॉरी संज्ञा वचन कारक आदि को समझाया। फिर इसके बाद हमने सर्वनाम विशेषण आदि को समझाया और क्रिया को समझाया। नेक्स्ट टॉपिक हमारा काल है, उसमें आगे की चीज़ों को डिस्कस किया जाएगा। अभी तक का वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। अभी के लिए बस इतना ही। और आप हमारे WhatsApp Group पे भी जुड़ सकते हैं, और अगर नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप पर्सनल नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, आपको WhatsApp Group से जोड़ दिया जाएगा। वहाँ पर विभिन्न प्रकार की प्रिपरेशन को, अ, जो है ना तैयारी अच्छे से कराई जा रही है, और जो वीडियोस वगैरह होते हैं या नोट्स वगैरह होते हैं उनके पीडीएफ फॉर्म भी वहीं पर प्रोवाइड कराए जाते हैं व्हाट्सएप पर, ठीक है। और Telegram चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे भी आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, लास्ट ईयर के पेपर और सारी चीज़ें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, जिससे कि सभी बच्चे अच्छे से प्रिपरेशन कर पाएंगे। हमारा टारगेट है एमपी की Top-10 मेरिट लिस्ट में आने का। तो अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद फ्रेंड्स, जय हिंद student, thank you for watching.